नमस्ते विद्यार्थी मीत्रों निलकंट विद्यालाई अनलाइन एजुकेशन में आपका श्वागत है आज हम व्याकराण का वच्चन परिवर्तवन देखेंगे निमना लेखित सब्दों को पढ़िये और समझे ताला ताले लड़का लड़के गोडा गोडे, बेटा बेटे, कमरा कमरे, छाता छाते, तोता तोते, रुपईया रुपईये उप्युक सब्दों को पढ़ने से पता चलता है कि अकारांत कुलिंग सब्दों को बहु अचन बनाने के लिए सब्दों के अंतिम आ को एकर दिया जाता है रात राते, दिवार दिवारे, बहन बहने, आख आखे, किताब किताबे, सड़क सड़के, भेस भेसे, बात बाते इन सब्दों को पढ़ने से पता चलता है कि अकारांत कुलिंग स्ट्रिलिंग सब्दों का बहु अचन करने के लिए सब्दों के अंतिमे ए लग जोड दिया जाता है लता, लताए, सेवा, सेवाए, कन्या, कन्याए, बालिका, बालिकाए, बाला, बालाए, भासा, भासाए, महिला, महिलाए, पाठशाला, पाठशालाए यहां हम देख सकते हैं कि आकारन स्टिलिंग सब्दों का बहुँ अचन बनाने के लिए भी सब्दों के अंत में आये लगाए जाता है तीथी तिथिया, चाती चातिया, वीधी वीधिया, पंक्ती पंक्तिया, लीपी लीपिया, नीथी नीतिया यहां हम देख सकते हैं कि इकारान स्टिलिंग सब्दों के अंत में या छोड़कर बहुँ अचन बनाया जाता है सखी सखिया, चीटी चीटिया, हडकी खडकिया, डाली डालिया, मचली मचलिया, कली कलिया इकारान स्टिलिंग सब्दों का बहुँ अचन करने के लिए सब्द के अंत में इ, को इ, करके या जोड़ दिया जाता है अंत वाले स्ट्रेलिंग सब्द का बहुँ अचन करने के लिए सब्द के अंतिम इया को इया कर दिया जाता है उकारान सब्द वस्तु, वस्तुए, तेनु, तेनुए, रुतु, रुतुए उकारान स्ट्रेलिंग सब्दों के अंत में इया जोड़ने से बहुँ अचन बनता है उकारान सब्द बहु बहुए, जू जूए, उकारान स्ट्रेलिंग सब्दों में उकारान स्ट्रेलिंग सब्दों के अंत में इया लगाने से बहुँ अचन बनता है प्रजा, प्रजाजन, गुरु, गुरुजन, छात्र, छात्रगण, पाठक, पाठकगण, स्रोता, स्रोतागण, कवी, कवीगण, लेखक, लेखकरुंद, अध्यापक, अध्यापकरुंद, मजूर, मजदूर, मजदूर्वर्ग, सिक्षक, सिक्षक वर्ग ए वर्ग दल या समू का बोध कराने के लिए कुछ एक वचन सब्दों के अंत में घण, वर्ग, व्रुन्द, चन जैसे सब्दों जोड दिये चाते हैं वित्रों हमने उप्युक नियमों के आधार पर निम्नले की सब्दों का बहुँद परिवर्दन किया तो अब हम उशका अभ्यास करेंगे तो नदी का क्या होगा? नदी का होगा? नदिया, किताब तो किताबे, दर्वाजे तो दर्वाचा कला, कलाए, कववा, तो सुथासे कववे, धातुए तो धातु, सडगे, सडग, कुत्ता, तो कुत्ते मित्रों हमने वचन परिवर्दन देखा, अब हम प्रत्य और उपसर को देखेंगे, उपसर किशे कहते हैं उपसर किशे कहते हैं जो सब्दांस किसी सब्द से पहले लग कर सब्द के अर्च से विशेशन लाते हैं, उपसर्ग कहते हैं जो सब्दांस किसी सब्द से पहले लग कर उशके अर्थ से विशेशन लाते हैं, उशे उपसर्ग कहते हैं अब हम सब्दांस को सब्दा से जोड कर नया सब्दा बनाएंगे दूर प्लस गोन, यानि कि नया सब्दा दूर गोन स प्लस गोन, यानि कि स गोन प्लस गोन, यानि कि योग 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 कि देश, वी देश, अनू, प्लस देश, अनू देश, दूर, नीर, स, अव, प्र, सम, वी, उप, स्व, तथा अनू, एसे सब्दांस है, जिनका प्रयोक्ष्वत अंत्र रुप से नहीं किया जा सकता, इन्हें केवल सब्दों के प्रारंब में ही जोड़ा जा सकता है, सब्द के पारंब में जुड़ने से ये उनके अर्थ में परिवतन ला देते हैं, तथा नए सब्दों का निर्मान करते हैं, उप्षर्ग वे सब्दांस है, जो सार्थक सब्दों से पुर्व जुड़ने पर अर्थ में परिवतन ला देता हैं, अर्थ और उदाहरन देखते हैं अ कभी नहीं निशिद अगनान अगम अम अमन अच्छोद अच्छोग अन नहीं अभाव निशिद अनपड अनहोनी अनजान अनमोल क बुरा बुरी कपुत कु बुरा बुरी कपुत्र कुशां कु कर्म कुशमाई नि अभाव नहीं नि कमा नि डर नि ठला नि हत्ता पर पराया दूसरा दूसरी पिधी का परदेश परलोग परदादा परपोता सहित अच्छा सुपुत सुपरिवार सुविचार सकाम अध आधा अध पका अध मरा अध जला अध लिखा दूर बुरा दुगुना दुखद दूर बल दूबला दूर शप्न दुगुना बिन बिना निशेद बिन बात बिन ब्याहा बिन मांगे बिन कहे भर पूरा ठेक भर पेट भर मार भर पूर भर चक चो चार चो रहा चो मासा चो कोर चो पाई मित्रों हमने उप्षार्ग देखे अब हम प्रत्य के बारे में देखेंगे प्रत्य उन शब्दों को कहते है जो किशी अन्य सब्द के अंत में लगाए जाते है इनकी लगाने से शब्द के अर्थ में भिन्नता यानि की विशेष्टा आ जाती है मित्रों क्या होता है प्रत्य उन शब्दों को कहते हैं जो कि शी अनिय सब्द के अंत में लगाये चाते हैं इनके लगाने शे शब्द के अर्थ में भीन्ता या विशेश्ता आ जाती है उप्युक उदहरणों में लड चाचा और दया सब्दों को सब्दों में क्रम सह आई इ अत्त था आलू सब्दों सब्दों का प्रयोग करके नए सब्दों बनाए गए है लड प्लस आई लडाई चाचा प्लस ई चाची दया प्लस आलू दया आलू लड प्लस आका लड का चाचा प्लस अरा चचेरा दया प्लस वन दया वन लड चाचा तथा दया सब्दों के अंत में जोडे गए आई इ आलू सब्दांश प्रत्ये है एसे सब्दांस जो सब्द के अंत में जूड कर नए सब्द का निर्मान करते हैं, प्रत्य कहलाते हैं, सब्द प्रत्य प्रत्य के योग से बना नया सब्द देखेंगे, चल, चल, सब्द के अंत में हम प्रत्य लगाएंगे, ता, नया सब्द बनेगा, चल, ता, खा, या, खा शुनकर पढ़ आई पढ़ाई खेल ओना खिलोना गाड़ी वाला भूख आ भूखा लड़का पन इंसानियत खाट इया खटिया बल शाली जगडा आलू बाबु आईन शेर नी भीक आरी भीक खारी मित्रो आज हमने वच्चन परिवर्तन उपसर्व और प्रत्य देखे मित्रो आज हमने वाला गदवारी